नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूँ आप सभी का एक बार फिर से दोस्तों आचारे चारके के अनुसार युवा वस्ता में व्यक्ति जो कुछ भी अरजित करता है बुढ़ापे में वही उसका सहारा बनता है लेकिन कुछ गलत आदतें युवाओं के जीवन को बरबाद कर देती है आचारे चारके ने पाँच ऐसी आदतों के बारे में बताया है तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम इनी बातों के बारे में जराविस्तार से बताएंगे दोस्तों कृपया आप सबसे पहले तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए क्योंकि बाद में आप लाइक करना भूल जाएंगे और रोजाना इसी परकार के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिए अब चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो दोस्तों चारक के जी कहते हैं युवा कई बार अपने काम में लापरवाही कर जाते हैं इसके कारण उन्हें नुकसान भी उठाना पड़ता है अगर आपको किसी काम का अनुभव ना हो तो किसी अनुभवी व्यक्ती की सलाह लेकर वो काम करना चाहिए जिससे की सही मार्ग दर्शन प्राप्त हो और किसी का नुकसान भी ना हो दोस्तों आलस सिर्फ युवाओं का ही नहीं बलकि हर व्यक्ती का शत्रू होता है ये सिर्फ आपके समय को बरबाद करने का काम करता है चारके का मानना है कि युवाओं के जीवन में आलस का कोई इस्थान नहीं होना चाहिए युवाओं को जीवन हमेशा अनुसासन के साथ जीना चाहिए और अपने सोने और जागने का समय तै करना चाहिए ताकि आलस उन पर हावी ना हो सके और वो अपने मूल लेबान समय का सदूपियोग कर सके नमबर तीन नशा दोस्तों चाड़क के कहते हैं नशा करने की आदत भी युवाओं के लिए अभिशाप है नशे से आर्थिक हानी होती है और साथ ही शारिरिक और मानसिक दोनों तरह से हानी होती है नशा व्यक्ति को गलस संगती में ले जाता है हर तरह से सक्षम होने के बाबजूद भी ऐसा शक्स अपना बहतर प्रदर्शन नहीं कर पाता ऐसा व्यक्ति अपने बरतमान को तो बिगाड़ता ही है साथ ही भविष्य को भी खराब कर लेता है नमबर चार गलस संगत दोस्तों चारिक के जी के अनुसार संगत का आसर व्यक्ति पर जरूर पड़ता है यदि व्यक्ति गलत लोगों के बीच में बैठेगा तो उसमें भी गलत आदतें जरूर आएंगी इसलिए हर व्यक्ति को अपनी संगत को लेकर सजग होना चाहिए गलत लोग आपको लक्ष से भटकाते हैं और आपके जीवन को अंधकार की और ले जाते हैं नमबर पांच काम भावना दोस्तों चारिक के अनुसार यवाओं को कई बार कम उमर में ही काम भावना जैसे गलत काम की लत लग जाती है ये आदत उनका जीवन पूरी तरह से बरबाद कर देती है इससे ना सिर्फ उनका भविश्य बलकि शरीर भी खराब हो जाता है इससे उनका मानसिक संतुलन भी पूरी तरह से खराब हो जाता है और मनों मस्तिश्क में इसी तरह की बातें चलती रहती है दोस्तों आज के लिए बस इतना ही हम आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक जरूर करें साथ ही अपने दोस्तों में इसे शेयर करें और रोजाना इसी प्रकार के वीडियो देखने में इंट्रेस्ट है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करे दोस्तों मिलते हैं एक इसी प्रकार के अगले वीडियो में तब तक के लिए गुडबाई एंड थैंक्स फॉर वाचिंग माई वीडियो